जिस प्रकार हमने पिछली वीडियो में अधिगम के सिद्धांत के अंतर्गत थॉर्नडाइक और पावलो को पढ़ा था, उसी प्रकार आज के वीडियो में हम Skinner के सिद्धांत के बारे में जानेंगे। यदि आपने अभी तक उन पिछली वीडियोस को नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक करके देख सकते हैं या हमारे चैनल पर विजिट करिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का यह वीडियो। नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब, whatever you feel connected with, मैं Vinay Kumar. kriya prasut anubandhan, जिसे अंग्रेजी में operant conditioning या instrumental conditioning के नाम से भी जाना जाता है, यह थ्योरी प्रसिद्ध अमेरिकन मनोवैज्ञानिक प्रोफेसर BF Skinner ने दिया था। तो यह सिद्धांत कहता है कि यदि किसी अनुक्रिया के करने से सकारात्मक एवं संतोषजनक परिणाम मिलते हैं तो प्राणी वह क्रिया बार बार दोहराता है। असफलता या निगेटिव रिजल्ट मिलने पर प्राणी क्रिया को पुनः दोहराने से बचता है। जैसे मान लीजिए घर में एक छोटा बच्चा है और वह किसी मेहमान के आने पर उनको नमस्ते करता है और उसके इस व्यवहार पर प्रसन्न होकर यदि उसके माता-पिता उसकी प्रशंसा करते हैं तो वह भविष्य में भी नमस्ते कहने की अनुक्रिया सीख लेता है। यही kriya prasut anubandhan है। यानी operant conditioning में व्यक्ति पहले स्वयं किसी क्रिया के लिए पहल करता है, फिर उसके बाद उसको रीइंफोर्समेंट दिया जाता है। और यहीं पर यदि हम कहें कि वह बच्चा घर में किसी मेहमान के आने पर नमस्ते नहीं करता है तो उसके माता-पिता उसको यह संस्कार सिखाने के लिए कहते हैं कि यदि तुम घर में आए मेहमान को नमस्ते करोगे तो मैं तुम्हें एक चॉकलेट दूंगा। तो वह बच्चा अगली बार चॉकलेट पाकर मेहमान को नमस्ते करना सीख जाता है। अर्थात पहले वाले सिचुएशन में बच्चा पहले क्रिया करता है, तब उसके बाद उसको स्टिमुलस प्रदान किया जाता है, रीइंफोर्समेंट दिया जाता है। लेकिन वहीं दूसरे सिचुएशन में बालक को पहले स्टिमुलस दिया जाता है, फिर बालक बाद में क्रिया करता है। यानी यहाँ पर क्लासिकल कंडीशनिंग हो रही है। आपको अच्छी तरह याद होगा कि पावलो के थ्योरी में सबसे पहले स्टिमुलस होता है, फिर क्रिया होती है। पहले उसको भोजन दिखाया जाता था, फिर भोजन को देखकर भूखे कुत्ते के मुंह में लार आती थी। यदि देखा जाए तो Skinner का operant conditioning और पावलो के क्लासिकल कंडीशनिंग से बिल्कुल मिलता जुलता है, लेकिन फिर भी इनमें एक बहुत बड़ा अंतर है। पावलो का वह सिद्धांत एसआर थ्योरी कहलाती है, पहले स्टिमुलस फिर रिस्पॉन्स। लेकिन Skinner का यह सिद्धांत पावलो की इस थ्योरी के जस्ट अपोजिट है। Skinner का यह सिद्धांत आरएस थ्योरी कहलाती है। इसमें पहले रिस्पॉन्स होता है, फिर बाद में स्टिमुलस दिया जाता है। Skinner ने इस सिद्धांत की खोज के लिए दो अलग-अलग प्रयोग किए, एक सफ़ेद चूहे और दूसरा कबूतर पर।
पहले प्रयोग में इसके लिए उन्होंने एक बॉक्स बनाया जिसे Skinner बॉक्स कहा जाता है। यह बॉक्स कुछ इस तरह से था कि इसके लीवर को दबाने से भोजन का एक टुकड़ा गिरता था। Skinner ने एक भूखे चूहे को इस बॉक्स में बंद कर दिया। इस भूखे चूहे को लीवर को दबाना सिखलाना था जिससे उसे भोजन की प्राप्ति हो सके। भूख की तड़प से चूहा बॉक्स में इधर उधर उछलने कूदने लगता है। इस दौरान एक बार उछलने से चूहे के पंजे से लीवर दब जाता है और भोजन के कुछ टुकड़े गिरते हैं, जिसे खाकर वह संतोष प्राप्त करता है। ऐसे ही कई बार उछल कूद करने एवं लीवर के दबने से चूहे को भोजन की प्राप्ति हो जाती है। इस प्रकार बार बार भोजन के मिलने से चूहा लीवर को दबाकर भोजन प्राप्त करने की कला को सीख जाता है। भूखा चूहा पहले क्रिया करता है, उछल कूद करता है, तब जाकर उसे सही समय पर भोजन अर्थात रीइंफोर्समेंट दिया जाता है। ध्यान रहे, जबकि थॉर्नडाइक ने अपने प्रयोग में भूखी बिल्ली के सामने पहले से ही फिश यानी भोजन को रख दिया था। Skinner ने अपने दूसरे प्रयोग में भूखे कबूतर को बॉक्स में बंद कर दिया। बॉक्स में कबूतर शांत बैठा रहता है। कुछ समय बाद बॉक्स में प्रकाश दिया गया। प्रकाश के होते ही कबूतर ने चोंच मारना शुरू कर दिया, जिससे उसे भोजन की प्राप्ति हो गई। बार बार इस क्रिया को दोहराने से कबूतर सिर घुमाकर चोंच मारना सीख जाता है। इस प्रोसेस में भी kriya prasut anubandhan का विकास होता है। operant conditioning दो प्रकार का होता है, एक तो reinforcement and second punishment. Reinforcement and punishment दोनों जो हैं दो टाइप के होते हैं, पॉजिटिव एंड निगेटिव। रीइंफोर्समेंट में पॉजिटिव स्टिमुलस प्रेजेंट करने पर बिहेवियर इंक्रीज होता है और निगेटिव स्टिमुलस रिमूव कर लेने पर भी बिहेवियर इंक्रीज होता है। जैसे कक्षा में बालक के सही उत्तर देने पर उसकी प्रशंसा की जाए या पीठ को थपथपाया जाए तो यह उसके लिए एक पॉजिटिव स्टिमुलस का काम करता है, जिससे भविष्य में जब भी टीचर कक्षा में कोई प्रश्न करेगा तो वह प्रश्न का उत्तर देने के लिए सबसे पहले हाथ खड़ा करने लगेगा। और वहीं जब कोई बालक शोर शराबा के कारण पढ़ने में ध्यान केंद्रित नहीं कर पाता और शोर न किया जाए तो वह ध्यान से पढ़ने लगता है। तो इस दशा में शोर शराबा जैसे नेगेटिव स्टिमुलस को हटा लेना निगेटिव रीइंफोर्समेंट कहलाता है। सेकेंड पनिशमेंट है। चाहे आप पॉजिटिव पनिशमेंट दें या निगेटिव, दोनों ही कंडीशन में बिहेवियर डिक्रीज होता है। भले आप वहां पर पॉजिटिव स्टिमुलस प्रेजेंट करिए या निगेटिव स्टिमुलस को रिमूव करिए, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। उम्मीद है यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। यदि ऐसा है तो वीडियो को लाइक, कमेंट तथा सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए अपने दोस्त विनय को। नमस्कार।